कहते हैं कि नहीं दी, आप वीडियो बनाओ, आप वीडियो अपलोड करो। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं ना मतलब कई लोग तो इतने भद्दे कमेंट कर रहे हैं, इतने भद्दे भद्दे कमेंट कर रहे हैं कि अगर आप किसी दुख तकलीफ़ से गुजर रहे होंगे ना तो और भी गिर जाएंगे, और भी उसके अंदर घुस जाएंगे, और डिप्रेशन आ जाएगा आपको। ऐसे ऐसे लोग हैं। पर कुछ लोग इतने अच्छे हैं ना, मतलब भगवान से मैं बहुत शुक्रिया करूँगी भगवान का कि कुछ लोग इतने अच्छे हैं कि उनकी एक एक लाइन पढ़ेंगे ना आप लोग तो फिर ऐसा लगेगा कि नहीं, आप कितनी भी दुख तकलीफ़ से गुजर रहे होंगे ना तो आपको खड़े होने की हिम्मत मिल जाएगी। तो बहुत बहुत धन्यवाद करूँगी मैं आप लोग का जो मेरे इस दुख में भी साथ है और वो जो इतनी प्रे कर रहे हैं मेरे साथ कि हाँ मेरा भाई जहाँ भी हो ना बहुत ही अच्छे से होगा, बहुत अच्छे से होगा। तो चलिए ज़्यादा बातें नहीं करेंगे। और जो मैंने वीडियो पहले बना के रखी थी, मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई हुई थी दिवाली और क्रिसमस के लिए, तो सारी वीडियो मैं एक एक करके अभी अपलोड कर दूँगी, क्योंकि अभी कुछ दिन तक तो मैं वीडियो बनाने का मेरा बिल्कुल भी इच्छा नहीं कर रहा, जी नहीं कर रहा। लेकिन जो मेरी पुरानी वीडियो है वो मैं आप लोग के साथ शेयर कर दूँगी।
ये ना मैंने बनाया था कि बेंटो केक बनाऊंगी क्रिसमस के लिए, क्योंकि बहुत सारे लोग ये पूछते हैं ना कि मुझे कम पैसे में अच्छा दिखने वाला और मतलब टेस्ट भी होना चाहिए, ऐसा कुछ मुझे Christmas Cake चाहिए और जो बच्चों को भी बहुत ही पसंद आए, सबको बहुत अच्छा लगे। तो ये मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स कट कर लिए हैं, देखिए जितने हैं, मतलब काजू, बादाम, पिस्ता, काली किशमिश, अपनी दूसरी वाली किशमिश, टूटी फ्रूटी, सब कुछ लिया है जो आप PlumCake में डालना चाहते हैं। एक और वीडियो है मेरे पास PlumCake वाली, उसकी भी मैं शेयर करूँगी। मैंने दो वीडियो बनाई थी, मसाला PlumCake जो बोलते हैं उसकी वीडियो कल परसों मैं अपलोड कर दूँगी आप लोग के साथ। तो ये मैंने दो चम्मच लिया है मिक्स फ्रूट जो जैम आता है ना, बच्चे जो हमारे खाते घर में, वही वाला है ये। और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे, बढ़िया से एकदम मिक्स कर लेना है ताकि बिल्कुल लम्स गुठलियाँ ना रहे। चम्मच से कर रही थी ना तो हो ही नहीं रहा था, तो मैंने ना विस्कर से अच्छे से मिक्स कर लिया। ये वीडियो मैंने पहले बना के रखी थी बट वॉइस ओवर भी नहीं कर पाई थी मैं, सिर्फ मैंने बना के ही रखा था, तो वॉइस ओवर अब कर रही हूँ। तो अच्छे से पानी डाल के, और पानी हमें उतना ही लेना है, इसमें कुछ मेजरमेंट नहीं है, पानी इतना ही लेना जितना आपका जो आपने ड्राई फ्रूट कट किए है ना वो अच्छे से उसमें सोख हो जाए, मीन्स अच्छे से एकदम भीग जाना चाहिए, फूल जाना चाहिए। तो जो रम वाला हम लोग बनाते हैं ना, तो रम वाले में हम लोग क्या करते हैं, आठ दस दिन पहले से ही हम लोग ये सारे ड्राई फ्रूट को रम में ही भिगा के रख देते हैं। तो रम वाला तो मैंने बनाया नहीं, अभी देखती हूँ अगर मतलब मिला टाइम और सब कुछ सामान रहा मेरे पास तो मैं वो रम वाला भी आप लोगों के साथ शेयर कर दूँगी। तो ये देखिए अच्छे से हो गया। और इस ये ना कटोरी में दिख नहीं रहा था, इसलिए मैंने क्या किया, इसको अपने सफ़ेद प्लेट में डाला ताकि आप लोग को बढ़िया से दिखाई दे कि हाँ मैंने मतलब क्या क्या चीज़ें डाली हूँ, कितने अच्छे से इसका कलर बहुत ही सुंदर दिख रहा था। ये देखिए, कम से कम आधे घंटे मैंने इसको ऐसे ही छोड़ दिया था ताकि बढ़िया से थोड़ा सा सोख हो जाए। तुरंत के तुरंत भी बनाएंगे तो कुछ ऐसा फ़र्क नहीं पड़ेगा, बट सोख हो जाता है ना तो टेस्ट मतलब आएगा। जिस भी आप, अगर आपने टूटी फ्रूटी क्या बोलते हैं उसको, मैंगो फ्रूटी या किसी भी फ्लेवर मतलब जूस में करेंगे ना तो भी बहुत बढ़िया आता है। ये देखिए आधा कप मैंने लिया है मैदा और इसमें दो चम्मच मैं डालूँगी भर के अपना milk powder. Milk powder optional है, लेकिन डालेंगे तो टेस्ट बहुत ही अच्छा लगेगा। ये देखिए मैंने टीस्पून लिया है और टेप अपना हाफ़ टी स्पून लिया है, तो ये वन टीस्पून है। तो हम जब एक कप मैदे का बनाते हैं ना तो एक टीस्पून लेते हैं। जब हमने अभी आधा कप मैदा लिया है तो हम आधा टीस्पून, हाफ़ टी स्पून लेंगे बेकिंग पाउडर और वन फोर्थ टी स्पून हमें लेना है बेकिंग सोडा। और अगर ये नहीं है तो आप इनो डाल सकते हैं, बट PlumCake में इनो का टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा, आप बेकिंग पाउडर बेकिंग सोडा ही यूज़ करिएगा, ठीक है। तो अच्छे से हमने डाल दिया। ये आधे कप में भी मैं दो ट्रे बना लूँगी, देखिएगा बहुत ही बढ़िया बनता है ये। मतलब आधे कप मैदे में दो ट्रे आप PlumCake बना के रेडी कर सकते हैं। पूरा फुल डेकोरेशन में दिखाऊंगी कैसे अगर आपको पैक करना है तो कैसे सेल करना है, तो ये सारी चीज़ें उसमें रहेंगी। ये देखिए अच्छे से थोड़ा थोड़ा दूध डाल के और मिक्स करना है। मिक्सर से मिक्स नहीं हो रहा था क्योंकि ड्राई फ्रूट्स बहुत ज़्यादा था और मैदा बहुत कम है। सोचिए इसका टेस्ट कितना बढ़िया होगा। तो ये भी रेड रेड है, आप इसको ऐसे भी बनाना चाहें तो बना सकते हैं, अगर किसी और कलर आप इसमें ऐड करना चाहते हैं तो भी डाल सकते हैं। तो मैं ऐसे नहीं बनाऊंगी, मैं इसमें कोको पाउडर ऐड करूँगी थोड़ा सा चॉकलेटी बनाने के लिए। इसमें मैंने सिर्फ दिखाया, मैं पहले भी डाल सकती थी कोको पाउडर, लेकिन मैंने सोचा पहले दिखा दूँ, आप लोग को बता दूँ कि बिना कोको पाउडर के भी आप लोग बना सकते हैं। तो ये देखिए हो गया, कोको पाउडर डाल दिया आधा चम्मच के बराबर, मीन्स अगर टेबल स्पून से लेंगे तो हाफ टेबल स्पून मैंने डाला है। डाल के बढ़िया से मिक्स कर दिया और अब लास्ट में इसमें डालेंगे ऑयल। तो ऑयल उसमें टू टीस्पून डाल रहे हैं। अगर चम्मच बड़े वाले चम्मच से लेंगे तो एक चम्मच भर के, और ऐसे छोटी चम्मच से लेंगे तो दो चम्मच, मीन्स वन टीस्पून है ये। मैंने ले लिया है टू टीस्पून। देखिए अच्छे से डाल दीजिए और बढ़िया से मिक्स करिए। और लास्ट में ना अगर आप चाहें तो नींबू का रस डाल सकते हैं, नहीं तो विनेगर डाल सकते हैं। ऐसा डाल के फिर ही हम इसको बेक करने रखेंगे, ठीक है। इतना ज़्यादा सॉफ्ट बनता है ना कि अगर हाथ से अगर ज़ोर से दबा दिए ना तो ये तुरंत के तुरंत टूट जाएगी, इसलिए बहुत ही प्यार से छोटा वाला केक टिन लिया मैंने तीन इंच का, और इसमें आधा बैटर डाल दूँगी। मीन्स आधा कप बैटर का मैंने बनाया तो आधा डालूँगी इसमें। बहुत ज़्यादा डालेंगे तो बेंटो में बंद नहीं होगा, जो बेंटो केक बनाते हैं पैक करते हैं उसमें बंद नहीं होगा। वन फोर्थ टी स्पून के बराबर डाला मैंने विनेगर, उतना ही आपको नींबू का रस भी डालना है, ठीक है। डाल के बढ़िया से मिक्स कर दीजिए। ये देखिए अच्छे से मिक्स करिएगा। अच्छे से मिक्स इसलिए कह रही हूँ कि विनेगर अगर कहीं कम मतलब मिक्स हुआ, कहीं ज़्यादा मिक्स हुआ तो पूरा प्रॉपर फूलेगा नहीं, राइज नहीं होगा इसके लिए।
देखिए बहुत थोड़ा सा मैंने डाला, आधा कप से, आधा बैटर से भी कम मैंने इसमें डाला क्योंकि छोटा वाला केक टिन है। फिर इसमें डाल देंगे काजू। तो काजू आप अपने हिसाब से चारों तरफ डाल सकते हैं, डिज़ाइन में डालना चाहें तो डिज़ाइन फ्लावर बनाते हैं ना, कुछ वैसा भी बना सकते हैं। बादाम से भी ये डेकोरेशन कर सकते हैं, टूटी फ्रूटी से कर सकते हैं, पिस्ता से कर सकते हैं, जो भी जी चोको चिप्स वगैरह डालना चाहते हैं तो उससे कर सकते हैं। जो भी आपको अच्छा लगे, टेस्ट आपको अच्छा लगता है वो आप डाल सकते हैं। और अगर ऑर्डर का है तो आप पहले से ही अपने कस्टमर से पूछ लीजिए कि जो उन्हें ड्राई फ्रूट्स वाले चाहिए, चॉकलेट वाले चाहिए, कैसा चाहिए, आप ज़रूर पूछ लीजिए। ये देखिए मैंने तवा रख दिया गैस पर, एकदम लो फ्लेम पर रखा है। और ये देखिए अच्छे से मैंने रख दिया है तवे पर, लेकिन जो दूसरा वाला भी है ना केक टिन, वो भी मैं साथ में ही रखूँगी बेक होने के लिए। तो ये जितने, ये सबसे छोटा वाला केक टिन है जो स्लाइस वाला आता है ना, वो है ये। तो जितना बचा हुआ बैटर था उतने आधे कप मैदे में ही हमने ये दोनों रेडी किया है और बनने के बाद ये फूलेगा और बहुत ही बढ़िया बन के रेडी होगा। तो ये रख दिया, थोड़ा सा डाल देंगे इसमें टूटी फ्रूटी। आप इसकी जगह चेरी का यूज़ कर सकते हैं। चेरी डालने के बाद फिर मैं काजू रख दूँगी लाइन से। आप इसमें बादाम वगैरह भी डाल सकते हैं, पिस्ता डाल सकते हैं, जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो वो सब कुछ डाल सकते हैं, अखरोट ये सब चीज़ भी डाल सकते हैं। इसको मुझे ना पैक करना है, तो मुझे पैक ऐसे करना है कि काजू दिखना चाहिए। मैंने कुछ अलग हिसाब से ही बनाया था उस टाइम जब मैंने वीडियो बनाई थी जब भी। ये देखिए मैंने पिस्ता थोड़ा सा डाल दिया, बादाम भी आप डाल सकते हैं, अच्छे से कट करके डाल दिया। अब क्या करेंगे, बढ़िया से इसको वो करेंगे, क्या बोलते हैं, बेक करेंगे। तो आप ओवन में भी बेक कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे तवे पे ही बेक करूँगी, बिल्कुल लो फ्लेम पे। तो गैस ना उस टाइम ज़्यादा साफ़ नहीं था, इसलिए मैंने आपको पूरा गैस नहीं दिखाया। ये देखिए अच्छे से हो गया ये। अब एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा टूथपिक से कि क्लीन निकल रहा है कि नहीं। जब क्लीन निकले तो समझ आइए आपका अच्छे से बेक हो गया। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको, पंद्रह से बीस मिनट ही लगेंगे, क्योंकि छोटे छोटे केक टिन में डाला है ना, तुरंत ही बेक हो जाएगा। लो फ्लेम पे ही बेक करिएगा। ये देखिए मैंने निकाल दिया, इसका शाइन देखिए पीछे से कैसा है, बहुत ही बढ़िया। खाने में इसका टेस्ट तो मतलब क्या बोलूँ, आप लोग ज़रूर इसे बनाइएगा। ये देखिए हो गया ये रेडी। अब इसे मैं रख दूँगी नीचे। और इतना ज़्यादा सॉफ्ट है ना, ये देखिए अपने आप ही टूट के निकल रहा है। तो इसलिए इसे ज़्यादा ज़ोर से मतलब हाथ से दबा के और ये चेक बिल्कुल भी मत करिएगा कि सॉफ्ट है कि नहीं, अपने आप ही आपको पता चल जाएगा कि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। तो ये वाला जो पेपर आता है ना, ऐसा पेपर आपको मार्केट में मिल जाएगा, बहुत ईज़िली मिलता है ये। तो पैकिंग के लिए बहुत ही अच्छा है और PlumCake अगर पैक करेंगे ना बहुत ही सुंदर दिखता है। तो ये आ गया हमारा बेंटो। और ऐसे भी आप रख के ना इसके ऊपर आप रख के और पैक कर सकते हैं, मीन्स तुरंत बंद करके दे सकते हैं। लेकिन मैं थोड़ा सा ये जो हमारा धागा है ना, सुतरी सुतरी बोलते हैं इसको, इससे बनाऊंगी, इससे पैक करूँगी। तो ये हो गया, अच्छे से मैंने कट कर लिया। ये देखिए आप दो तीन पेपर को आगे पीछे करके पैक कर सकते हैं, क्योंकि बहुत छोटा नहीं है। मैंने सोचा ना कि थोड़ा सा छोटा इसे केक टिन होता तो और अच्छा होता, बट ये भी ठीक था। ये देखिए ऐसे बीच में रखिए और एक बार चेक कर लीजिए कि कितना आ रहा है पेपर। अगर लग रहा है कि पेपर कम आ रहा है तो थोड़ा सा उसको बढ़ा दीजिए ऐसे, और फिर अच्छे से आप इसको बाँध दीजिए। बहुत ही अच्छा दिखता है, लुक बहुत अच्छा आता है, क्योंकि आजकल ना ये सुतरी से बांधने का ना बहुत मतलब ट्रेंड में है, अच्छा दिखता भी है। हम भी कोई चीज़ लेने जाते हैं ऐसे देखते हैं ना, बहुत अच्छा लगता है। और इसके साथ आप ऐसे हैप्पी क्रिसमस का, हैप्पी बर्थडे का, हैप्पी एनिवर्सरी जो भी है आप उसका टैग ऐसे लगा सकते हैं। अगर आप बीच में नहीं बांधना चाहते तो आप साइड में भी इसी चीज़ को सेम इसी चीज़ को आप साइड में भी बाँध सकते हैं। ये देखिए ऐसे है ना, तो साइड में भी आप बाँध देंगे तो भी देखने में बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए मैंने बाँध दिया इसको ऐसे। मतलब ये सारी चीज़ें तो मैंने पहले ही करके रखी थी, क्योंकि मुझे पता नहीं था कि मैं किस हाल में ये वीडियो अपलोड करूँगी, ये सब कुछ भी नहीं पता था। पर भगवान की मर्ज़ी के आगे ना इंसान की चलती नहीं है, जैसा उन्होंने लिखा है वो होगा ही, और कहने वाले दो चार बातें कहेंगे ही। ये देखिए मैंने अच्छे से इसको पैक कर दिया और आप चाहे तो ऊपर से भी रिबन वगैरह से बांध सकते हैं। ये देखिए ऐसे मैं बीच में इसे बांधूंगी, थोड़ा सा रस्सी मैंने बड़ा ही लिया है, सुतरी मैंने थोड़ी बड़ी ली है, और अच्छे से बांध दीजिए। डिज़ाइन वगैरह आपको अगर आती है बांधने तो वैसे भी बांध सकते हैं। इसमें भी आप टैग लगा सकते हैं, जो टैग लगाते हैं ना हैप्पी बर्थडे क्रिसमस वाली, वो टैग लगा सकते हैं। हो गई आपकी रेडी। और इसको सेल कितने में करना है, आपने कितना ड्राई फ्रूट लिया है, क्योंकि सामान में बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं यूज़ की, ज़्यादातर ज़्यादा अगर महंगा देखेंगे तो आप मिल्क पाउडर यूज़ किया है, और बाकी छोटी छोटी चीज़ों का तो इतना मतलब प्राइस अगर दस बीस रुपये भी मिला लेंगे तो हो जाएगा। अगर एक ही पूरा आपको देना होगा, सेल करना होगा, तो आप आराम से वन फिफ्टी में सेल कर सकते हैं। ये छोटा वाला भी और वो बड़ा वाला भी, ये देखिए। और ये आपको बेंटो मिल जाता है दस रुपये का, पंद्रह रुपये का, तो आराम से वन फिफ्टी तक तो ये छोटा वाला आराम से चला जाएगा। कोई भी देखेगा एक बार में ही ख़रीद लेगा, अगर ऐसे आपने डेकोरेट करके दिया है तो। तो ये देखिए ऐसे मैंने साइड से किया है ना, अब मैं इसको आपको कट करके भी एक बार दिखा देती हूँ कि अगर कट करेंगे तो अंदर कैसा है। और इतना आराम से कट रहा है, देखिए एक बार में यहाँ पे एक स्लाइस को कट कर सकते हैं। और आप बनाइए, ट्राई करिए, और वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक करिएगा। और ये ज़रूर कहूँगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारी वीडियो मैंने बना के रखी है, वो सारी वीडियो अपलोड करूँगी मैं धीरे धीरे। तो ये क्रिसमस PLUM CAKE आपका हो गया रेडी। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। अगर आप, मैंने इसे कट कर दिया है, अगर मुझे कट करके स्लाइस में देना होगा तो छोटे वाले में ना पेपर में आप नहीं बंद कर पाएंगे, क्योंकि वो होगा ही नहीं, तो इसलिए मैंने बड़े वाले में बंद किया, ऐसे टैग लगाया और हो गया आपका रेडी।